उसी को साथ ले जाना होगा दोनों वैक्सिन के दोडो डोजिस दिये जाएंगे कोवी शिल्ड के पहले और दूसरे डोजिस के बीच 4-8 हफतों का तो वहीं कोवैक्सिन के दोनों डोजिस के बीच 4-6 हफतों का फासला रहेगा क्या दोनों डोजिस के लिए अलग अलग रेजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा? नहीं, दोनों डोजिस के लिए एक बार ही रेजिस्ट्रेशन कराना होगा क्लिनिकल ट्रायल्स में दोनों ही वैक्सीन वाइरस को रोकने में कारगर पाई गई हैं इसलिए दोनों ही वैक्सिन्स बहतर हैं। क्या मैं दोनों वैक्सिन में से कोई भी वैक्सिन कभी भी लगवा सकता हूं अपने मन से? नहीं, ये इस पर निर्भर करता है कि आप जिस वैक्सिनेशन सेंटर पर जाएंगे वहां कौन सी वैक्सिन अवेलिबल है। मुझे पहले करोना हुआ था, अब मैं बिल्कुल पूरी तरीके से ठीक हूँ, क्या अभी भी मुझको वैक्सिन की जरूवत है। बिल्कुल, कोरोना के कई मामले रिइंफेक्शन के हैं, इसलिए आप रिकवर हो गए हों तब भी वैक्सिन लगवाएं। बिल्कुल नहीं, आप पहला डोस जिस भी वैक्सिन का लगवा रहे हैं, दूसरा डोस भी उसी वैक्सिन का लगवाएं। बिल्कुल, वैक्सिन लगवाने के बाद भी पहले की तरह ही सावधानी बरतना जरूरी है। वैक्सिन के दोनों डोसिस लेने के दो से तीन हफ्तों के भीतर शरीर में एंटी बॉडिज बनना शुरू हो जाती हैं। जिस जगा वैक्सिन लगाई गई वहाँ हलका दर्द, सिर्दर्द, बुखार, चिडचिड़ापन, चक्कराना जैसे लक्षन दिख सकते हैं। ऐसा होने पर डॉक्टर की सलाह से दवा ले सकते हैं। वैक्सिन कोरोना से बचाव की 100% गारंटी नहीं देती है, लेकिन कोरोना से लड़ने में आपकी शक्ती जरूर बढ़ा देती है। वैक्सिन से पीरियेट्स पर कोई असर तो नहीं पड़ेगा। नहीं, पीरियेट्स एक पूरी दरह से नैचरल प्रक्रिया है, वैक्सिन का इससे कोई लिन देना नहीं है। वैक्सिन की कीमत कितनी है? तरकारी वैक्सिनेशन सेंटर में दोनों ही वैक्सिन्स मुफ्त में लगाई जा रही है। प्राइवेट अस्पतालों में आपको वैक्सिन के एक डोस के लिए धाई सो रुपे देने होंगे। तो उमीर है वैक्सिनिशन को लेकर सभी सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे। तो जल से जल वैक्सिन लगवाएं और कोरोना को हराएं।